नमस्कार, मैं श्वेता और आप देख रहे हैं News4Nation. आए दिन बिहार की शिक्षा व्यवस्था को लेकर कोई ना कोई खबरें सामने आते रहती है। एक तरफ जहां शिक्षा विभाग के एसीएस केके पाठक आए दिन कोई ना कोई Notice निकालते रहते हैं, जिससे शिक्षा विभाग में हड़कंप मचा रहता है, वहीं एक बार फिर से शिक्षा विभाग सुर्खियों में आ गया है। इस बार शिक्षा विभाग ने वैसे टीचर्स को कंट्रोल करने एक को लेकर Notice निकाल दिया है, जिनकी जुबान जो है वो बेहद ज्यादा खराब है। बिहार शिक्षा विभाग के स्तर से सोशल मीडिया पर बयान देने और विभाग के प्रति कोई टिप्पणी करने के रोक देने के बाद पूरी तरह पाबंदी नहीं लगी है। अभी भी कुछ शिक्षक ऐसे हैं जो विभाग पर प्रतिदिन कुछ न कुछ बोलते रहते हैं। इस बीच जिले के तीन शिक्षक सोशल मीडिया पर कड़वी और अभद्र टिप्पणियां कर बुरी तरह से फंस गए हैं। एक तरफ से जो शिक्षकों ने इस तरह का बयान दिया है, अब उनकी गले की हड्डी बन गई है। उन्हें ये बयान काफी ज्यादा महंगा पड़ रहा है। फिलहाल विभाग द्वारा उन तीनों शिक्षकों से टिप्पणियों के लिए स्पष्टीकरण पूछा गया है। वैसे जानकारों का मानना है कि इस पर एक्शन तो अब तय है। जिन तीन शिक्षकों पर अभद्र और गंभीर टिप्पणियां करने का आरोप है, उनमें वो तीनों के तीनों मुजफ्फरपुर जिले के मोतीपुर प्रखंड के मध्य विद्यालय वीराहिम के शिक्षक हैं। इनमें से इंद्रभूषण, अभिराम झा कश्यप और पवन कुमार प्रतापी शामिल है। मुजफ्फरपुर डीपीओ संस्थापन ने इन शिक्षकों को पत्र भेजा है और कहा है कि उनके द्वारा सोशल मीडिया पर सरकार विरोधी बिंदुओं को प्रसारित किया जा रहा है। इन इसकी सूचना उन्हें सोशल मीडिया और अन्य जानकारों ने दी है। डीपीओ ने यह जानकारी मिली है कि इन शिक्षकों के द्वारा विभाग के निर्णयों पर आपत्ति व्यक्त किया गया है। इस आपत्ति को डीपीओ ने सेवा संहिता में निर्धारित आचरण के विरुद्ध करार दिया है। उन्होंने कहा है कि तीनों में तीनों से ये बताने को कहा गया है कि क्यों नहीं इस मामले के खिलाफ उन्होंने कठोर एक्शन लिया। सोशल मीडिया पर उक्त शिक्षकों ने कड़ी मीडिया पर उक्त शिक्षकों ने कड़वी टिप्पणियां की है, जो विभागीय पदाधिकारियों को नागवारा लग रहा है। टिप्पणी कर चूड़ियां पहनकर घर में बैठ जाओ और बच्चों को बधाई देते रहो। कायर सेल्फी वाले नेता ही तो हैं, नाम वही है, बदलाव कुछ नहीं है। फाटक के ठग लिया ई पगला हम लोगों को तीन जिला का विकल्प दिया है, लेकिन अब की इसको हम लोग अड़तीस जिला से उठाकर बाहर फेंक देंगे। शोषित ठगा हुआ शिक्षकों का वर्ग एक नियोजित दूसरा आयोग वाला है। इस तरह के अन्य कई भ्रामक और अभद्र टिप्पणियां की गई है, जो सोशल मीडिया पर काफी तेजी से वायरल हो रहा है।
एक तरफ जहां बिहार सरकार ने ये साफ-साफ शिक्षकों को कह दिया था, केके पाठक ने ये साफ-साफ कह दिया था, शिक्षा विभाग ने ये आदेश जारी कर दिया था कि बिहार में जितने भी शिक्षक कार्यरत पे जो भी हैं उन्हें किसी भी तरीके का कोई भी बयान नहीं देना है, उन्हें शिक्षा विभाग को लेकर कुछ सोशल मीडिया पर बोलना नहीं है। लेकिन शिक्षक कहाँ सुनने वाले, कहाँ मानने वाले, शिक्षा विभाग को लेकर लगातार वो बयानबाजी कर रहे हैं, अभद्र टिप्पणियां कर रहे हैं और अब शिक्षा विभाग इस पर बड़ा एक्शन लेने जा रहा है। मुजफ्फरपुर जिले के तीन शिक्षकों पर यह बड़ा एक्शन होने वाला है, जो शिक्षा विभाग को लेकर न जाने क्या-क्या उन्होंने बोला है, यहाँ तक कि केके पाठक को लेकर भी बेहद अपशब्द इस्तेमाल किए हैं। अब देखना होगा कि इन शिक्षकों पर शिक्षा विभाग क्या बड़ा एक्शन लेता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।